Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव में महज आठ से नौ महीने बचे हुए हैं। आगामी विधानसभा में अब तक केवल बीजेपी और कांग्रेस को ही एक पार्टी के रूप में देखा जा रहा था, लेकिन अब आम आदमी पार्टी भी इसमें दस्तक देने को तैयार है। आपको बता दें, संदीप पाठक जो कि आम आदमी पार्टी के महासचिव है, उन्होंने एक पत्र जारी किया और उसमें उन्होंने जानकारी दी कि Madhya Pradesh में नए संगठन की हम घोषणा कर सकते हैं। इससे तो ये साफ देखा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी भी अब तीसरे पार्टी के रूप में Madhya Pradesh में अपनी दावेदारी पेश कर रही है। चर्चा में यह भी है कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद व महासचिव संदीप पाठक ही Madhya Pradesh में होने वाले विधान विधानसभा चुनाव में अब कमान संभालेंगे। बताया जा रहा है कि 4 फरवरी को संदीप पाठक Madhya Pradesh में आ रहे हैं। 4 फरवरी से ले ही Madhya Pradesh की आम आदमी पार्टी के पदाधिकारियों की घोषणा होगी। बताया जा रहा है कि कार्यकारिणी में मेहनती और मिलनसार लोगों को ही मौका दिया जाएगा। इससे और ये भी बता दें आपको कि अब Madhya Pradesh में दो पार्टियां नहीं, अब तीन पार्टियां अपनी दावेदारी पेश करेगी, बीजेपी, कांग्रेस और अब आम आदमी पार्टी। बहुत बहुत धन्यवाद।